नमस्कार दोस्तों, आप लोग का फिर से बहुत बहुत स्वागत है Studyfind में। मैं हूं आपके साथ अमरजीत कुमार। दोस्तों, आप लोगों ने जो है कल वाले वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया, उसके लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आप लोग हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहे तो मैं आप लोग के लिए जो है अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूँगा, मतलब अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप लोग के लिए मैं लाता रहूँगा। ओके, और आज लोग आज हम लोग जो है सेट नंबर 19 जो देखने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, अगर आप लोग हमारे रेगुलर व्यूअर हैं तो आप लोग जानते होंगे कि कल वाले वीडियो में हमने जो है सेट नंबर अठारह को देखा था और उसमें जो है बहुत सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताया था। ओके, और आज हम लोग भी जो है सेट नंबर उन्नीस में जो है पचास क्वेश्चन को लिए हैं। ओके, इस वीडियो में भी हम लोग जो है कुछ अलग सीखने वाले हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत ब्रिटिश राज के सीधे नियंत्रण से आ गया था। और दोस्तों आप लोग को जो है प्रत्येक क्वेश्चन के लिए पांच सेकंड का टाइम दिया जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ अंठावन। तो दोस्तों हम लोग जानते हैं कि अठारह सौ अंठावन ईस्वी में जो है भारत शासन अधिनियम आया था, उसके अंतर्गत जो है दोस्तों भारत ब्रिटिश राज के सीधे नियंत्रण में आ गया था। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अठारह सौ अंठावन। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिएगा, इसमें कह रहा दोस्तों कथकली नृत्य ललित कला के डैश प्रारूपों का लयबद्ध संयोजन है। तो दोस्तों उससे पहले हम लोग यह जानते हैं कि कथकली जो है कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है। तो कथकली जो है दोस्तों वह केरल का शास्त्रीय नृत्य है। कहाँ का? तो केरल का। इसको जो हम लोग कैसे याद करेंगे, जब भी कहेगा कि कथकली कहाँ का लोक नृत्य है तो आप लोग को जो है यह सोचना है कि क से कथकली होता है, क से केरल होता है, ऐसे जो है आप लोग को याद करना है। ओके, और इसका जो आंसर हो जाएगा option number A five. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर चलते हैं दोस्तों। इसमें करा दोस्तों गुरु पर्व सिख समुदाय का सबसे महत्वपूर्ण और पवित्र त्यौहार है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार इसे निम्नलिखित में से किस महीने में मनाया जाता है? तो दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि गुरु पर्व जो है दोस्तों, गुरु पर्व वह हर एक वर्ष नवंबर महीना में मनाया जाता है और इसको हम लोग क्या कहते हैं, कार्तिक मास। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा कार्तिक। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा देखिएगा, इसमें कह रहा दोस्तों मत्स्य प्रजनन विशेषकर निर्मित टैंक और तालाबों में डैश के लिए प्रयोग किए जाने वाले शब्द है। क्वेश्चन का जो है कहने का अर्थ ये हुआ कि इसमें कह रहा है मत्स्य पालन को क्या कहते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि मत्स्य पालन को हम लोग कहते हैं पीसी कल्चर। क्या कहते हैं? पीसी कल्चर। और दोस्तों अंगूर की खेती को हम लोग कहते हैं, अंगूर की खेती को हम लोग कहते हैं वीटी कल्चर। क्या क्या कहते हैं? वीटी कल्चर। अंगूर की खेती को कहते हैं वीटी कल्चर। और आप लोग जानते होंगे एग्रीकल्चर के बारे में, मतलब कृषि। ओके, और एक और आता है वर्ड हॉर्टिकल्चर। तो हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत जो है दोस्तों हम लोग बागवानी की जाती है। क्या की जाती है? बागवानी की खेती। तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोग जो है इसको समझ गए होंगे। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा पीसी कल्चर। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा की ओर लेते हैं दोस्तों। इसमें कह रहा दोस्तों निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक को सैद्धांतिक भौतिकी में अपने कार्यों के लिए विशेष रूप से प्रकाश विद्युत प्रभाव के नियम की खोज के लिए जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था। क्वेश्चन में जो है आप लोग को यह बताना है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव का खोज जो है किसने किया था। तो दोस्तों हम लोग जानते हैं कि प्रकाश विद्युत प्रभाव का जो है खोज अल्बर्ट आइंस्टीन ने किया था और इसी को जो है दोस्तों नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अल्बर्ट आइंस्टीन। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा दोस्तों निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। आप लोग को जो है बताना है कि कौन सा कथन जो है सही है। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि ऑप्शन नंबर सी जो है वह सही कथन है। इसमें कह रहा दोस्तों कोर्ट मार्शल के माध्यम से दिया गया दंड या दंडादेश के संबंध में राज्यपाल के पास क्षमादान करने की शक्ति नहीं है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दोस्तों यह क्वेश्चन जो है दोस्तों बीपीएससी के एग्जाम में पूछा गया यह क्वेश्चन है, इसलिए दोस्तों आप लोग के जो है bihar fireman के एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है यह क्वेश्चन। तो आप लोग जो है इसको याद कर लीजिएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर चलते हैं दोस्तों। इसमें करा दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा यूरेनियम उत्पादक देश कौन सा है। आप लोग को बताना है कि कौन सा देश जो है सबसे ज़्यादा यूरेनियम का उत्पादक करता है। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि कजाकिस्तान जो है यह यूरेनियम का उत्पादन करने वाला सबसे बड़ा देश है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कजाकिस्तान। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों विश्व में सबसे बड़े यूरेनियम भंडार में से एक माने जाने वाला तुम्मल तुम्मलपल्ले निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है। तुम्मलपल्ले जो है दोस्तों आप लोग को बताना है कि वह कहाँ स्थित है। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि तुम्मलपल्ले जो है दोस्तों यह मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में जो है एक क्षेत्र का नाम है तुल्लमपल्ले और यहाँ जो है दोस्तों यूरेनियम का भंडार काफी अधिक है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों दिन में दो बार समुद्र के पानी के लयबद्ध लयबद्ध उतार चढ़ाव को क्या कहते हैं। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसको हम लोग कहते हैं ज्वार कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा दोस्तों भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे। तो कभी-कभी जो है दोस्तों अब प्रारूप समिति के स्थान पे कह देगा ड्राफ्ट, ड्राफ्ट समिति के अध्यक्ष कौन थे। तो बात ही जो है एक ही हुआ, बात बात एक ही हुआ। जब भी कह देगा कह देगा कि ड्राफ्ट समिति के अध्यक्ष कौन थे तो वह थे बी आर अंबेडकर। कौन थे? B R Ambedkar. तो ऑप्शन नंबर बी होगा वह करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा है दोस्तों निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत भारतीय संविधान में वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। तो दोस्तों यह जो है क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ जो है दोस्तों हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। तो आप लोग जो है इसके अंतर्गत तीन अनुच्छेद को याद करना है। पहला अनुच्छेद है अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360। ओके, अनुच्छेद तीन सौ बावन में क्या कहा गया है? इसमें जो है दोस्तों राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई है। इसमें जो है दोस्तों राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की, की गई है अनुच्छेद तीन सौ बावन में। और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में जो है दोस्तों इसमें राष्ट्रपति शासन की घोषणा की गई है। ओके, अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में जो है दोस्तों राष्ट्रपति शासन की घोषणा की गई है और अनुच्छेद तीन सौ साठ में जो है दोस्तों इसमें वित्तीय आपातकाल की घोषणा की गई। इसमें जो है दोस्तों वित्तीय आपातकाल की घोषणा की गई है। तो आप लोग जो है यह तीनों अनुच्छेद को जो है याद कर लेना चाहिए। तो इसका इसमें कह रहा है दोस्तों वित्तीय आपातकाल की घोषणा, तो वित्तीय आपातकाल जो है अनुच्छेद तीन सौ साठ में बताया गया। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आगे देखते हैं दोस्तों क्या कहा गया है क्वेश्चन में। इसमें कह रहा दोस्तों निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने डायनामाइट का आविष्कार किया था? डायनामाइट का आविष्कार जो है किसने किया था? इस क्वेश्चन को जो है हमने आप लोगों को कई बार बताया है दोस्तों। इस क्वेश्चन को हमने आप लोगों को कई बार बताया है। जो डायनामाइट का आविष्कार किया था उसी के नाम पर जो है दोस्तों नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। क्या दिया जाता है? नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। तो आप लोग को जो है इसका आंसर हो जाएगा अल्फ्रेड नोबेल। ओके, डायनामाइट का जो है आविष्कार कौन किया था? Alfred, Alfred Nobel. इसमें जो है दोस्तों आप लोग को एक बात ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। कभी-कभी जो है क्वेश्चन आप लोग को ऐसा पूछ दिया जाएगा कि बारूद का आविष्कार किसने किया था। तो हम लोग जानते हैं दोस्तों कि डायनामाइट को जो है दोस्तों हम लोग कहते हैं बारूद कहते हैं। क्या कहते हैं? बारूद। तो बारूद का जो है आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल ने ही किया था। तो इन बातों को जो है दोस्तों आप लोग को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अल्फ्रेड नोबेल। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों। इसमें कह रहा दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि कृष्णा नदी जो है दोस्तों यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वह करेक्ट आंसर हो जाएगा कृष्णा नदी। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें कह रहा दोस्तों किस राज्य में जो है फोडोंग, फोडोंग बौद्ध मठ स्थित है? फोडोंग बौद्ध मठ जो है दोस्तों वह किस राज्य में स्थित है? ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सिक्किम में जो है दोस्तों सिक्किम में फोडोंग बौद्ध मठ स्थित है। क्वेश्चन नंबर देखिएगा दोस्तों इसमें, इसमें कह रहा दोस्तों सांभर झील के बारे में कौन सा कथन सत्य है? आप लोगों को बताना है कि कौन सा कथन जो है सत्य है। तो दोस्तों हम लोग जानते हैं दोस्तों कि भारत की सबसे बड़ी यानी कि खारे पानी का झील का नाम क्या है? वह है चिल्का झील। क्या नाम है दोस्तों? सबसे बड़ी खारे पानी का झील का नाम है चिल्का झील, जो कि उड़ीसा में स्थित है। कहाँ पे है? उड़ीसा में स्थित है खारे पानी की झील चिल्का झील। लेकिन सांभर झील जो है दोस्तों, सांभर झील यह सबसे बड़ी अंतःस्थलीय खारी पानी की झील है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो कभी-कभी जो आप लोग को यह भी जो है क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा कि सांभर झील जो है कौन सा राज्य में है, तो सांभर झील जो है दोस्तों यह राजस्थान में स्थित है। तो आप लोग को जो है यह भी याद कर लेना आवश्यक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों।
इसमें कह रहा दोस्तों भूकंप तरंगों को जो है कौन से यंत्र से मापा जाता है? काफी इजी क्वेश्चन है दोस्तों। तो भूकंप भूकंप को जो है दोस्तों हम लोग सिस्मोग्राफ से मापते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वह करेक्ट आंसर हो जाएगा सिस्मोग्राफ। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है? तो दोस्तों यह जो है क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, क्योंकि यह जो है क्वेश्चन बीपीएससी के एग्जाम में पूछा गया यह क्वेश्चन है दोस्तों। ओके, इसमें कह रहा दोस्तों कि कौन जो है सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है? तो अरावली की पहाड़ियां जो है दोस्तों यह सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। दोस्तों आप लोग जो है इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों। इसमें कह रहा दोस्तों भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किसमें शुरू की जा सकती है? उससे पहले हम लोग यह जानते हैं कि राष्ट्रपति का जो है महाभियोग वह कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत दिया जा सकता है। तो अनुच्छेद इकसठ में जो है यह कहा गया है कि राष्ट्रपति को महाभियोग दिया जा सकता है। और अनुच्छेद बहत्तर में जो है दोस्तों वह किसी को भी मतलब इनकी मृत्युदंड की सजा को जो है माफ़ कर सकता है अनुच्छेद बहत्तर के तहत। और अनुच्छेद इकसठ के तहत जो है दोस्तों राष्ट्रपति को जो है महाभियोग लगाया जा सकता है। तो इन दोनों बातों को आप लोग को जो है ध्यान में रखना जरूरी है, क्योंकि फॉरेस्ट गार्ड के मतलब इस बार का जो है इनकी फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम हुआ था उसमें जो है अनुच्छेद इकसठ के बारे में पूछा गया था। ओके, और इसमें कह रहा दोस्तों भारत के राष्ट्रपति का महाभियोग की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किसमें शुरू की जा सकती है? तो इसकी जो है महाभियोग की प्रक्रिया संसद के दोनों सदन में जो है शुरू की जा सकती है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा, इसमें कह रहा दोस्तों निम्नलिखित में से कौन जो है इस समूह का सदस्य नहीं है? आप लोग को बताना है कि कौन जो है भिन्न है। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि यूनिक्स, एम एस डॉस और विंडोज जो है दोस्तों यह जो है तीनों ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्या है दोस्तों? ऑपरेटिंग सिस्टम है। लेकिन फायरवॉल जो है दोस्तों, फायरवॉल यह नेटवर्क से संबंधित है। ओके, तो इसमें जो है दोस्तों फायरवॉल विषम है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फायरवॉल। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा, इसमें कह रहा दोस्तों महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो हम लोग जानते हैं दोस्तों कि 1942 ईस्वी में जो है दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ था। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 1942। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें कह रहा दोस्तों राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव जो है किनके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि राज्यसभा के जो है सदस्यों का चुनाव वह राज्यों की विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा किया जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें करा दोस्तों भारतीय सशस्त्र बलों ने ऑपरेशन मेघदूत का संचालन कहां पर किया था?
तो दोस्तों इसका जो है इनकी ऑपरेशन मेघ मेघदूत जो है दोस्तों यह एक पहले कोड वर्ड था। क्या था? Code word. इसका जो है इनकी संचालन वह सियाचिन ग्लेशियर में किया था। कहाँ पे किया था? तो सियाचिन ग्लेशियर में। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सियाचिन ग्लेशियर। और हम लोग जानते हैं दोस्तों कि सियाचिन ग्लेशियर जो है जम्मू कश्मीर में है। कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों दबाव को क्या चीज़ में नापा जाता है, और ऑप्शन आप लोग के सामने दिया हुआ है दोस्तों। हम लोग जानते हैं दोस्तों कि प्रेशर बराबर प्रेशर बराबर होता है दोस्तों बल बटे क्षेत्रफल। क्या होता है? बल बटे क्षेत्रफल। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बल एवं क्षेत्रफल। ओके, क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा, इसमें करा दोस्तों बायोस का क्या अर्थ होता है। उससे पहले हम लोग इसका जो है फुल फॉर्म देख लेते हैं। बायोस का बी आई ओ एस, इसका जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों वह होता है basic input output system. Basic input output system, basic input output system. Okay, और इस, इसका जो है इनकी मुख्य काम है दोस्तों वह मतलब इनकी सिस्टम हार्डवेयर की पुर्जों को प्रारंभ करना। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो, हो जाएगा, सिस्टम हार्डवेयर की पुर्जों को शुरू करना। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों आईपी एड्रेस का क्या अभिप्राय है। आईपी एड्रेस, आईपी एड्रेस का जो है दोस्तों वह क्या अभिप्राय है दोस्तों, तो इसका correct answer option number A हो जाएगा, एक संख्यात्मक नेटवर्क लेवल। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा, इसमें करा दोस्तों डैश की उपस्थिति के कारण हमें यह गंध महसूस होती है जिससे हमें एलपीजी सिलेंडर लीक होने का पता चलता है। क्वेश्चन का जो है कहने का मतलब यह हुआ है कि एलपीजी में जो है कौन सा गैस मिलाया जाता है कि ताकि गैस अगर लीक हो रही है तो हमको जो है उसका पता चल जाए। तो हम लोग जानते हैं दोस्तों कि एलपीजी में जो है दोस्तों एलपीजी में प्रोपेन और ब्यूटेन मिलाया जाता है जो कि गंधहीन होता है। जी हाँ दोस्तों, यह जो है प्रोपेन और ब्यूटेन बिल्कुल गंधहीन होता है। ओके, इसलिए जो है दोस्तों इसमें हमको सल्फर यौगिक इसमें जो है मिलाया जा जाता है ताकि कोई घटना होने पर जो है हम लोग को मालूम हो हो सके कि गैस जो है लीक हो रहा है। ओके, और दोस्तों इसमें जो है आप लोग को एक बात और ध्यान में रखना चाहिए कि सल्फर यौगिक का क्या नाम है, तो सल्फर यौगिक का नाम है दोस्तों इथाइल, मैं आप लोग को लिख दे रहा हूं इथाइल मरकेंटेन। क्या है दोस्तों? इथाइल मरकेंटेन जो है दोस्तों इसमें यौगिक मिलाया जाता है। इसका जो फॉर्मूला होता है, रासायनिक फॉर्मूला वह होता है सी टू एच छः एस। क्या होता है? सी टू एच सिक्स एच मतलब एस। ओके, तो आप लोग को जो है इसका फॉर्मूला भी जो है याद कर लीजिएगा दोस्तों। यह जो है क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों। इसमें करा दोस्तों भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान समाचार पत्र जो है यंग इंडिया का कौन जो है इसको यानी कि प्रकाशित किया था यंग इंडिया को? तो हम लोग जानते हैं दोस्तों कि महात्मा गांधी के द्वारा जो है यंग इंडिया का प्रकाशन किया गया था। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा महात्मा गांधी। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, इसमें करा दोस्तों ब्लॉन्टिंग पेपर द्वारा स्याही सोखने का क्या कारण है? तो दोस्तों इसका जो है मुख्य कारण है वह क्या है दोस्तों? इसका कारण है कैपिलरी प्रक्रिया। क्या है दोस्तों? कैपिलरी प्रक्रिया के कारण जो है दोस्तों वह स्याही सोख लेते हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि सी हो, हो जाएगा कैपिलरी प्रक्रिया। इसको जो है दोस्तों हम लोग हिंदी में कहते हैं केशिका क्रिया। क्या कहते हैं? केशिका क्रिया। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो, हो जाएगा कैपिलरी प्रक्रिया। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों। इसमें करा दोस्तों स्वच्छ भारत मिशन किस लिए है? काफी इजी क्वेश्चन दोस्तों, आप लोग जो है इसका आंसर हमें बता सकते हैं दोस्तों। तो इसका आंसर जो है हो जाएगा वह क्या हो, हो जाएगा कि भारत को जो है स्वच्छ और स्वस्थ बनाने के लिए जो है स्वच्छ भारत मिशन जो है लागू किया गया था। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा। इसमें करा दोस्तों सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों मैं आप लोग को जो है एक चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप लोग जो है इस वीडियो को काफ़ी शेयर कीजिए ताकि वह भी स्टूडेंट यानी कि सीख सके जो कि बिहार फायरमैन का फॉर्म फिलअप किए हैं। ओके दोस्तों, तो आप लोग को जो है इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में करना है दोस्तों, और मैं जो हूँ आप लोग का जो है कमेंट का इंतजार करूँगा। ओके, इसका आंसर आप लोग को बताना है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों। इसमें करा दोस्तों निम्नलिखित में से कौन दूध के खट्टे होने को प्रेरित करता है? दोस्तों आप लोग को जो है इसका भी आंसर हमें कमेंट करना है दोस्तों। काफ़ी इजी क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग को बताना है दोस्तों दूध यानी कि दूध जो खट्टा होता है उसका मुख्य कारण क्या होता है, उस, उसमें जो है कौन सा अम्ल होता है वो आप लोग को जो है बताना है इन चारों ऑप्शनों में से। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग जो है इस क्वेश्चन का आंसर जानते होंगे। क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा, इसमें करा दोस्तों किस फूल न लगने वाले और बीजाणु धारक पौधे की जड़ें होती है? यानी कि ऐसा कौन सा मतलब कि पौधा है जिसमें न फूल लगता है लेकिन वह जो है बीज का धारण करता है, तो वह जो है उस फूल उस पौधे का नाम है फर्न्स। क्या है दोस्तों? फर्न्स। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फर्न्स। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर आगे देखिएगा दोस्तों। इसमें करा दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा तिलचट्टे का उत्सर्जन अंग है? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए माल्फिजियन ट्यूबलस। इसको जो है हम लोग हिंदी में इसका नाम है वह है मेलपीधी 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 नलिका। क्या नाम है दोस्तों? मेलपीधी नलिका। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर दोस्तों, इसमें करा दोस्तों संविधान के अनुसार तिरंगे की लंबाई और चौड़ाई के बीच का अनुपात कितना होता है? दोस्तों आप लोग को जो है इस क्वेश्चन का आंसर जानना होना ही चाहिए। इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप लोग अवश्य बता सकते हैं दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो सकता है दोस्तों? इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, तीन अनुपात दो के अनुपात में होती है तिरंगे की लंबाई और चौड़ाई के बीच का अनुपात। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तीन अनुपात दो। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर दोस्तों, इसमें कह रहा दोस्तों सन 1902 में जो है पहली बार बड़े पैमाने पर विद्युतीय एयर कंडीशनर का आविष्कार और इसका प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? आप लोग को बताना है कि एयर कंडीशनर का आविष्कार किसने किया था। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि एयर कंडीशनर का जो है आविष्कार वह किया था विलियस कैरियर। कौन किया था? Willis Carrier. तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए जो होगा वह करेक्ट आंसर होगा विलियस कैरियर। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों हेलियोसेंट्रिज्म को सपोर्ट करने के कारण किस खगोल शास्त्री को उसके घर में नज़रबंद कर दिया गया था? तो आप लोग बताना दोस्तों कि किस जो है खगोल शास्त्री को घर में नज़रबंद कर दिया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा गैलीलियो गैलीली। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा गैलीलियो गैलीली। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों। इसमें करा दोस्तों एक लाइट बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है? तो आप लोग जानते हैं दोस्तों वह जो है टंगस्टन का बना होता है। और इसमें जो है एक बात और आप लोग को जानकारी होना चाहिए कि हीटर ही, हीटर का जो है तार हीटर का जो है तार वह दोस्तों नाइक्रोम का बना होता है, नाइक्रोम का बना होता है। आप लोग को जो है इसके बारे में जानकारी होना चाहिए। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जा हो जाएगा टंगस्टन। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों बैडमिंटन का जाल केंद्र में कितना ऊंचा होता है? बैडमिंटन का जाल केंद्र जो है दोस्तों वह कितना ऊंचा होता है? तो वह जो है दोस्तों पाँच फुट होता है। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पाँच फुट। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्ड प्रोसेसर का उदाहरण नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D Microsoft Excel जो है दोस्तों यह वर्ड प्रोसेसर का उदाहरण नहीं है। वर्ड प्रोसेसर का जो है यह उदाहरण नहीं है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो, हो जाएगा। और बाकी जो दिया हुआ दोस्तों यह ऊपर में यह जो है सभी वर्ड वर्ड प्रोसेसर का उदाहरण है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर दोस्तों। इसमें करा दोस्तों इनमें से आप इनमें से आप लोग को जो है विषम को चुनना है। कौन जो है विषम है दोस्तों? तो हम लोग जानते हैं दोस्तों कि एल्युमिनियम, लोहा और तांबा जो है दोस्तों यह एक धातु है। यह क्या है? धातु। लेकिन पीतल जो है दोस्तों यह अधा अथी मिश्र धातु है। यह जो है दोस्तों मिश्र धातु है। तो इनमें जो है कौन सा भिन्न है? तो, तो इनमें जो है दोस्तों पीतल भिन्न है। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों टेनिस में हार्ड कोर्ट वह कोर्ट है जिसकी सतह डैश से बनी होती है।
तो दोस्तों इसका जो है इनकी सतह जो है दोस्तों वह कंक्रीट से बनी होती है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कंक्रीट से। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों प्लेग उन्मूलन की याद में मोहम्मद कुलू, कुली कुतुब शाह द्वारा निर्मित स्मारक का क्या नाम था? तो वह जो है दोस्तों कुली कुतुब शाह, उसने जो है दोस्तों चार मीनार बनाया था। तो ऑप्शन नंबर बी होगा वह करेक्ट आंसर हो जाएगा चार मीनार। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों मांच किस राज्य का लोक नृत्य है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि मांच जो है दोस्तों मांच यह मध्य प्रदेश का लोक नृत्य है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। इसमें जो है दोस्तों आप लोग को यह भी जानना होना चाहिए कि हरियाणा का कौन सा लोक नृत्य है। तो हरियाणा का लोक नृत्य का नाम है धमाल और झूमर। ओके, और असम का जो है लोक नृत्य का नाम क्या है? वह है बिहू। और केरल का तो आप लोग तो जानते ही होंगे, केरल का जो है एक है कथकली, कथकली, एक है दोस्तों कृष्णयाटम और कुडियाटम। क्या होता है? कृष्णयाटम और कुडियाटम। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों कंप्यूटिंग करने के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? मतलब इसमें जो है क्वेश्चन करने का अर्थ हुआ कि कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है। तो हम लोग जानते हैं दोस्तों कि चार्ल्स बेबेज को जो है दोस्तों कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। तो इसका answer option number B correct हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों पौधे भोजन का निर्माण करने के लिए निम्नलिखित में से किससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं? काफी इजी क्वेश्चन दोस्तों। तो दोस्तों इनकी पौधे जो है अपने भोजन का निर्माण करने के लिए सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करते हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सूर्य। इसमें जो है इनकी प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया जो है दोस्तों हमेशा सूर्य की उपस्थिति में होता है। तो इसका आंसर जो है सूर्य हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर। इसमें करा दोस्तों सुंदरवन टाइगर रिजर्व जो है वह किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि सुंदरवन टायर जो है दोस्तों यानी कि टायर रिजर्व जो है दोस्तों यह मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल में है। कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में है सुंदरवन टाइगर रिजर्व। ओके, इसमें जो है दोस्तों आप लोग को जो है यह भी जानकारी होना चाहिए कि ओडिशा में जो है दोस्तों कौन सा अभयारण्य है। तो ओडिशा में है चिल्का वन्यजीव अभयारण्य। चिल्का वन्यजीव अभयारण्य जो है दोस्तों वह ओडिशा में है। क्वेश्चन नंबर आगे चलिएगा दोस्तों। इसमें करा दोस्तों पृथ्वी की परिधि लगभग कितनी होती है? तो दोस्तों आप लोग को जो है जानना चाहिए कि पृथ्वी की परिधि जो है दोस्तों वह चालीस हजार किलोमीटर है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा चालीस हजार किलोमीटर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आगे चलिएगा दोस्तों। इसमें करा दोस्तों आकार के संदर्भ में मंगल का हमारे सौर मंडल में कौन सा स्थान है? तो मंगल का जो है दोस्तों स्थान मतलब आकार के संदर्भ में वह है सातवां है। सातवां जो है वह करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर बी होगा वह करेक्ट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की ओर दोस्तों, इसमें करा दोस्तों एक वह एकमात्र अधातु कौन सा है जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में रहती है? तो आप लोग जानते हैं दोस्तों वह जो है कौन है? तो पारा है। और पारा का अन्य नाम क्या है दोस्तों? मरकरी, मर सॉरी मरकरी है। ओके, और इसका जो है क्या है साइन, वह है एच जी। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पारा। चलिए क्वेश्चन नंबर अंतिम, इसमें करा दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में जो है इसरो द्वारा प्रक्षेपित भारत के पहले जियो स्टेशनरी उपग्रह का नाम क्या है? जियो स्टेशनरी उपग्रह का हिंदी होता है दोस्तों संचार उपग्रह। क्या होता है? संचार उपग्रह। इसमें कह रहा है दोस्तों कि भारत का जो है पहला संचार उपग्रह कौन सा है? तो वह है एप्पल है दोस्तों। एप्पल जो है दोस्तों यह भारत का पहला संचार उपग्रह है, लेकिन ओनली उपग्रह जो है दोस्तों यानी कि पहला उपग्रह वह है आर्यभट्ट। अगर आप लोगों को जो है क्वेश्चन यानी कि पूछ दे कि भारत का पहला कौन सा उपग्रह है तो वह है आर्यभट्ट। अगर वहीं पे आप, आपसे यानी कि पूछ दे कि भारत का पहला संचार उपग्रह कौन है तो वह होगा एप्पल होगा। ओके, मैं उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आप लोग जो है इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। ओके, और आज का क्लास जो है दोस्तों आप लोग को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आप लोगों से मेरा एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है इस वीडियो को शेयर अवश्य करें। ओके, तो फिर मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। जय हिंद।